नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में जियो फाइनेंशियल सर्विस स्टॉक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि इस समय ये कंपनी 2.4 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। इंडस्ट्री पी देखेंगे तो 20 के आसपास है, जबकि ये स्टॉक 141 के प्राइस अर्निंग रेशियो पे ट्रेड कर रहा है, जो कभी 6000 के पी पे ट्रेड करते दिखता था। इस समय कंपनी फुल्ली ऑपरेटिव नहीं है, जिसके कारण हायर पीई दिख रहे हैं, लेकिन कंपनी खुद को जो है जितने भी अपॉर्चुनिटी है उसको फाइंड आउट करते दिख रही है। और काफी सारे हमने देखे कि कंपनी ने खुद को एक्सपेंड करने की बहुत सारे न्यूज ट्रेंड होते दिख रहे हैं और मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से श्योरली एक मल्टीबैगर स्टॉक हो सकता है। इसके पीछे बहुत सारे एक्सप्लोर कंपनी ने करते दिखे। पहली खबर हमने देखी थी जहां कंपनी एनबीएफसी से सीआईसी को लेकर के, कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी को लेकर के कंपनी ने आरबीआई से अप्रूवल को लेकर के आवेदन भेजा है। दूसरी खबर हमने ब्लैक रॉक के साथ ज्वाइंट वेंचर देखा और ब्लैक रॉक दुनिया के लगभग बॉन्ड मार्केट का 10% ओन करती है। तीसरी खबर अब ये आई है कि कंपनी टेलीकॉम इंडस्ट्री के अंदर जो है पेनिट्रेट करने वाली है और जो राउटर्स होते हैं, जो डिवाइसेस होते हैं, उसको लेकर के 36,000 करोड़ की कंपनी ने एक डील करी हुई है। तो क्या इस न्यूज के तुरंत बाद एक बड़े ट्रेंड दिखेंगे या थोड़ा समय लगेगा आगे के ट्रेंड दिखने में, वो समझें। रिसेंट के ट्रेंड और लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव के ट्रेंड को समझें। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। मैं एक बात कहना चाहूंगा, हर पॉजिटिव या बड़ी खबर तुरंत स्टॉक में रिएक्ट करे ऐसा जरूरी नहीं है। और रिसेंट में ही हमने देखा टाटा मोटर्स जो यूके से अब पुणे के अंदर असेंबल करेगी जेएलआर और रेंज रोवर को, जिसके कारण कंपनी के जो सेल्स हैं उसके काफी ग्रोथ दिख सकते हैं, क्योंकि व्हीकल के प्राइसेस जो हैं वो लगभग ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी टू परसेंट कम होएगा। पहले कंपनी यूके से असेंबल करके ग्लोबली एक्सपोर्ट करती थी, अब डोमेस्टिक मार्केट में यहीं असेंबल करके यहाँ बेचा जा सकता है, लेकिन फिर भी टाटा मोटर्स वीक ही दिख रहा है। तो इस चीज को समझे कि पॉजिटिव खबर के बाद ऐसा नहीं है कि स्टॉक तुरंत रिएक्ट करे। खबर अपने जगह है, लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव अपने जगह है, शॉर्ट टर्म ट्रेंड अपने जगह है। और इसीलिए मैं कहता हूं भाव भगवान है, हमेशा प्राइस सेक्शन को फॉलो करें if you are a short term trader. अब यहां देखें तो 356 यानी 1% के डाउन ट्रेंड पे ट्रेड कर रहा है। पास्ट 1 ईयर में स्टॉक ने लगभग 50% के रिटर्न दिखाए और इवन लोअर प्राइस से देखेंगे तो 90-100% तक के लेवल्स के हाई भी स्टॉक में दिखे थे। एक बड़ी खबर यहां देखिए कि Jio financial plans 36,000 crore deal with Reliance retail. Reliance की सब्सिडरी रिलायंस के सब्सिडरी के साथ डील कर रही है 36,000 करोड़ का, जिसमें कि जियो फाइनेंशियल सर्विस की जो सब्सिडरी है जीएफएस, वो, अ, जियो, अ, लीजिंग सर्विस, वो, अ, टेलीकॉम इक्विपमेंट खरीदेगी, जिसमें डिवाइसेस होगा, जिसमें राउटर्स आएंगे, सेल्स फोन आएंगे, और इसी के लिए 36,000 करोड़ का ये डील होते दिख रहा है। Jio financial service is seeking share holder approval For its unit to acquire equipment, equipment worth 36,000 crore from retail arm of Reliance Industry as the financial service provider plans to enter the device leasing business and a postal ballot notice note. ये लगभग 22 जून तक मुझे लगता है जितने भी शेयर होल्डर हैं उनके मेल पे एक मेल गया होगा जियो फाइनेंशियल सर्विस के लिए। ये 36,000 करोड़ जो फंड के डील हो रहे हैं, जो कंपनी लीजिंग बिजनेस के अंदर जा रही है, तो उसको लेकर के आप अग्रीड हैं या नहीं हैं, आप हाँ कह रहे हैं या नहीं कह रहे हैं, उसको लेकर के एक मेल आपके पास जरूर गए होंगे। इसके अलावा देखेंगे under the propose deal GFS जो जियो फाइनेंस का जो काम करेगी कॉल्ड जियो लीजिंग सर्विस, जो जीएफएस जियो फाइनेंशियल सर्विस की सब्सिडरी है, will buy telecom uh, equipment and device that usually include routers and cell phone. Jio Financial spun out of Mukesh Ambani led Reliance Group last year had said in the in its earning investor presentation that it will, it, it will lease Jio Info Communication, Air Fiber, WiFi service, phones and laptops among other products. तो जिस प्रकार से हर दूसरा तीसरा व्यक्ति जियो फाइनेंशियल जियो के सिम को यूज कर रहा है, वैसे ही इस इक्विपमेंट को लेकर के कंपनी पूरे इंडिया के अंदर पेनिट्रेट करना चाह रही है और मुझे लगता है कि एक प्रॉफिटेबल काफी बड़ा कदम हो सकता है प्रॉफिटेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। रिसेंट की डिलीवरी तो बेटर दिख रही है, बट ट्रेंड इस समय वीक है और मैंने इसीलिए कहा कि पॉजिटिव न्यूज के बाद भी स्टॉक ऐसा नहीं है कि बहुत स्ट्रांग है। ये एक ट्रेंड लाइन थे, सॉरी मैं अगर आपको ट्रेंड लाइन दिखाऊं तो ये देखेंगे, इसको मैं डिलीट करता हूं। ये एक ट्रेंड लाइन था जो ऑलरेडी ब्रेकडाउन हो चुका है। अब यहां देखेंगे ये एक सपोर्ट है, जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट है और यहां से रिवर्स लिया, यानी फ्रेश डाउन ट्रेंड 335 के नीचे ही दिखेगा। अगर ये टूटा तो आप समझिए कि 260 और 280 भी दिख सकते हैं, लेकिन इस समय इन बिटवीन 380 से लेकर के 335 कंसोलिडेट जोन है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर इसको ब्रेकआउट करने दें और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होल्ड हैं तभी बने रहें, या तो इसके ऊपर एवरेज करें या इस लेवल के ब्रेकडाउन का वेट करें, जहां एक अपॉर्चुनिटी 260, 80 और 300 के आसपास आपको एवरेज आउट के लिए मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म व्यूज काफी स्ट्रांग है, पोटेंशियली 700 टू 1000 दिख सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है थोड़ा कॉशन बरतें। थैंक यू, आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा।